Hello one, Uttar Pradesh static GK के अंतर्गत ज्योग्राफी के बारे में आज हम यहाँ पर स्टडी करने जा रहे हैं। देखिए, ये ज्योग्राफी से रिलेटेड यूपी स्पेशल्स में का, काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपको बनते आए हैं, चाहे वो नदियों को लेकर हैं, इनकी अवस्थिति विस्तार, सीमाओं, सीमागत प्रदेशों को लेकर हों, कृषि जलवायु स्थितियाँ हों, या फिर यहाँ पर देखा जाए तो कौन सी फसलें किस क्षेत्र में है, उत्पादन इत्यादि को लेकर, और अन्य प्रकार के कुछ महत्वपूर्ण घटनाक्रम यहाँ पर ज्योग्राफी से रिलेटेड यूपी स्पेशल में स्टैटिक बेसिस क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आज इन्हीं सारी प्रक्रियागत स्थितियों को संपूर्ण तरीके से हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्टैटिक जीके ज्योग्राफी में स्टडी करेंगे, तो आप सभी मेरे साथ बने रहें। देखिए, ये वीडियो जो है उत्तर प्रदेश में यूपीपीसीएस का exam, UP triple S C, Lekhpal, R O R O जैसे एग्जाम के लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण है। तो आप सभी यहाँ पर एग्जाम से पूर्व ऐसे वीडियोज़ के माध्यम से आप संपूर्ण यहाँ पर रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश की अवस्थिति और विस्तार को लेकर क्या घटनाक्रम है। सबसे पहले देखिए उत्तर प्रदेश की जो अवस्थिति है, उत्तर प्रदेश एक सीमांत प्रांत है, अर्थात ऐसी, ऐसे प्रदेश जहाँ पर आपकी राष्ट्रीय सीमा का अंत हो रहा हो, जैसे उत्तर प्रदेश का है। अगर देखें तो यहाँ पर नेपाल के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा करता है, अर्थात भारतीय जो सीमा है वो यहाँ पे समाप्त होती है, इसलिए इसे एक सीमांत प्रदेश के नाम से जानते हैं। बात करें उत्तर प्रदेश की अवस्थिति को तो देखा जाए तो उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर में स्थिति है। अगर हम इसकी उत्तरी अक्षांश में स्थिति की बात करें तो 23 डिग्री बावन मिनट से 30 डिग्री यहाँ पे चौबीस मिनट उत्तरी अक्षांश में स्थित है। वहीं पूर्वी देशांतर की बात करें तो ये 77 डिग्री पूर्वी देशांतर से लेकर चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य यहाँ पर इसकी अवस्थिति पाई जाती है। अवस्थिति विस्तार को लेकर कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसके लिए ध्यान रखिएगा। उत्तरी पूर्वी देशांतर में आपको किस किस के बीच यहाँ पर कितना अवस्थिति इनकी क्या है। इसी तरीके से विस्तार के बारे में अगर हम देखें तो पूरब से पश्चिम की अगर आप देखें तो यूपी का जो विस्तार है 650 किलोमीटर, वहीं उत्तर से अगर हम दक्षिण की ओर बात करें तो ये 240 किलोमीटर है। क्षेत्रफल की बात करें तो ये 2,40,928 वर्ग किलोमीटर है और कुल भारत के क्षेत्रफल का 7.33% है। इसी लिहाज से अगर हम देखें उत्तर प्रदेश जनसंख्या के आधार पर विश्व में ब्राजील के बाद छठवें स्थान पर यहाँ पर आता है और देश की जनसंख्या का करीब 16.17% आपका यूपी में निवास करता है। भारत की राज्यों की सीमा जो कि उत्तर प्रदेश के जिले हैं वहाँ पर आपको कई बार इस तरह के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। जैसे हिमाचल प्रदेश को ले लीजिए, हिमाचल प्रदेश जो है एक ही यहाँ पर जिला है, सहारनपुर है, ठीक है, जो यूपी के साथ सीमा साझा साझा करता है। हरियाणा को दूसरा है, हरियाणा से कितने राज्य कितने राज्यों आपके उत्तर प्रदेश के कितने जिलों की सीमाएं यहाँ पे साझा होती हैं। तो इसमें देखिए सहारनपुर है, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और मथुरा। क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछे जाने के कई तरीके हो सकते हैं इसमें कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश के किन किन राज्यों की सीमाएं जो है दूसरे प्रदेशों के साथ लगती हैं, ऐसे कितने यहाँ पे ज़िले हैं या ज़िलों के नाम, या फिर यहाँ पर हरियाणा से कितने ज़िलों की संख्या क्या है या कौन-कौन से ज़िले लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको कई तरीके इसमें प्रश्न बनते हैं, इसलिए इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिए। तीसरा देखिए यहाँ पे राजस्थान है। राजस्थान से हमारी दो राज्यों की, सॉरी दो ज़िलों की यहाँ पे सीमाएं लगती हैं, मथुरा और आगरा। मध्य प्रदेश की बात करें तो 11 जिले उत्तर प्रदेश के यहाँ पर सीमा साझा करते हैं और देखे जाए तो सर्वाधिक संख्या जो है मध्य प्रदेश से हमारी जो उत्तर प्रदेश की जो सीमा सबसे लंबी जो सीमा है, सबसे बड़ी सीमा हमारी है, वो मध्य प्रदेश के साथ लगती है और इसमें 11 यहाँ पर ज़िले साझा होते हैं। इसमें देखें तो सोनभद्र, मिर्जापुर, इलाहाबाद जिसे हम प्रयागराज कहते हैं, चित्रकूट, बांदा, महोबा, झांसी। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको ललितपुर, आगरा, इटावा और जालौन है। इसके बाद अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ भी देखें एक है सोनभद्र, झारखंड भी एक ही है सोनभद्र। बिहार से देखें तो यहाँ पर सबसे दूसरे सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे देखें सात आपके ज़िले लगते हैं, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, सोनभद्र। उत्तराखंड में भी देखें तो सात ज़िले हैं आपको साझा कर रहे हैं यूपी के, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। वहीं दिल्ली की बात करें, दिल्ली देखिए केंद्र शासित प्रदेश है और उसके साथ हमारी दो सीमाएं, दो जिले यहाँ पे सीमा साझा करते हैं, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर। तो आठ यहाँ पे राज्य हैं और एक आपका यूटी है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, उत्तर प्रदेश के 18 मंडल और 75 जिले हैं। कई बार ये प्रश्न भी आपको ज्योग्राफी के अंतर्गत पूछे आते हैं कि कौन से मंडल में कौन से ज़िले आते हैं या किस मंडल में कितने ज़िले हैं, तो उनको भी चलिए एक बार देख लेते हैं। देखिए लखनऊ मंडल है आपका जिसमें छः ज़िले आते हैं, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई, खीरी, लखीमपुर। कानपुर की बात करें तो इसमें भी आपको छः मंडल आते हैं, कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद, कन्नौज और औरैया। मेरठ की देखिए, मेरठ में भी आपको कितने ज़िले आते हैं, छः आते हैं। देखो यहाँ पर आप इनको मैप में ज़रूर पढ़ें, ठीक है, इनको मैप में ज़रूर यहाँ पर देख लें, क्योंकि ये मैपिंग आपको इस तरह के डेटा में भी शायद आपको याद ना हो, लेकिन आप मैप के थ्रू अगर आप उन्हें थोड़ा हाईलाइटेड करके देखेंगे अलग अलग वहाँ पे पोर्शन कलर वाइज, तो ये आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से यहाँ पे याद रहेंगे, ठीक है। फिर भी स्टैटिक बेस है, हम एक बार इसको देख लेते हैं। चलिए, तो मेरठ में छः हैं आपको, ठीक है, मेरठ, गाजियाबाद, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, हापुड़। फैज़ाबाद में पाँच हैं, फैज़ाबाद, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी, अंबेडकर नगर। मुरादाबाद में भी देखा जाए तो मंडल में आपके पांच जिले आते हैं, जिसमें मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल आते हैं। अलीगढ़ की बात करें तो यहाँ पे आपको इस मंडल में चार जिले आते हैं, अलीगढ़, एटा, हाथरस, कासगंज। आगरा की देखिए यहाँ पे बात कर सकते हैं हम, यहाँ पे चार जिले इसमें भी आपको आते हैं, ठीक है, आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी।
वाराणसी देखिए, वाराणसी में भी आपको चार जिले हैं, वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली। गोरखपुर में चार जिले आते हैं, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर। देवीपाटन जिसका मुख्यालय आपका गोंडा है, यहाँ पे देखिए तो गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच। और बरेली को देखिए तो यहाँ पे बरेली, बदायूं, शाहजहाँपुर, पीलीभीत, यहाँ पर भी देखें तो आपको सब में चार चार जिले ही यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा देखें तो यहाँ पर आपको आ, बाकी के जो मंडल हैं जैसे प्रयागराज है, यहाँ पे चार ज़िले हैं, प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर, कौशाम्बी। चित्रकूट को देखिए, इसमें भी चार ज़िले आपको मिल जाएंगे, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा। मिर्ज़ापुर में देखें तो आपको फिर तीन ज़िले आते हैं, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, भदोही। आजमगढ़ में भी आपको सिर्फ तीन ही ज़िले आते हैं, आजमगढ़, मऊ और बलिया। बस्ती की बात करें तो इसमें भी आपको तीन ज़िले हैं, बस्ती, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर। झांसी को ले लीजिए, इसमें भी आपको तीन ही ज़िले आते हैं, झांसी, ललितपुर, जालौन। सहारनपुर को देखिए, इसमें तीन ज़िले आते हैं, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली। तो ओवरऑल देखें अट्ठारह मंडल हैं, हर मंडल में यहाँ पे जो संख्या है देखिए सर्वाधिक देखें तो छः छः भी हैं और सबसे कम देखें तो तीन तीन भी हैं। किसमें कौन से यहाँ पे ज़िले आते हैं, कितने ज़िले हैं, ये आपको कई बार इसमें प्रश्न पूछे गए हैं, तो इनको आपको अच्छे से रिवीजन करना है। इसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश की भूगर्भिक संरचना के बारे में, किस तरीके से इनका निर्माण हुआ है, किन शैलों से, खंडों से। तो देखिए यहाँ पे विंध्य शैल समूह है, ये कैमूर श्रेणी समूह के अंतर्गत पूर्व कैम्ब्रियन काल के समय यहाँ पर इनका निर्माण हुआ। तो कई बार इस तरीके के चट्टानों के निर्माण और समयावधि को भी एज ए क्वेश्चन यहाँ पे बनाए गए हैं, पूछे गए हैं, तो इनको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। पूर्व कैम्ब्रियन काल के हैं। बुंदेलखंड नीच की बात करें तो ये आद्यकल्प की प्राचीन शैलों से इनका निर्माण हुआ है। टर्शियरी शैल समूह की बात करें तो यह टेथिस सागर में अत्यधिक निक्षेप के कारण यहाँ पर इनका निर्माण हुआ है। क्वार्टरली समूह की बात करें तो ये तराई भाभर का यहाँ पर निर्माण हुआ है। भाभर क्षेत्र में देखें तो शिवालिक और गिरिदीप कंकड़ इत्यादि से यहाँ पर देखें तो कंकड़ पत्थर से इनका यहाँ पर डेवलप हुई हैं, जो नदियों के अंदर आपको समा जाती हैं। ढुंढुआ को देखिए तो गोरखपुर के समीप शिवालिक पहाड़ियों का इन्हें हम कहते हैं ढुंढुआ। इसके अलावा उत्तर से यदि हम दक्षिण की क्रम में आगे बढ़ते हैं तो जो यूपी का जो मैदान है या यूपी का जो निर्माण हुआ, जो भूगर्भिक संरचना है, तो सबसे पहले आपको भाबर क्षेत्र मिलेंगे और आगे आप बढ़ेंगे तो यहाँ तराई क्षेत्र मिलेगा, तराई से आगे बढ़ेंगे तो खादर मिलेगा और खादर से आगे बढ़ेंगे तो ये बांगर भूमि यहाँ पर मिलेगी। और ये उत्तर से अर्थात ऊपर से नॉर्थ साइड से आप साउथ साइड आप यहाँ पर एंटर करना शुरू करेंगे तो ये आपको भाबर, तराई, खादर और बांगर यहाँ पर भूमि मिलती है। उत्तर प्रदेश की यदि प्राकृतिक संरचना को समझें तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सिनॉप्सिस के थ्रू इसे समझ लेते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश में भाबर और तराई वाला जो भाग है, एक भाबर भाग है, दूसरा तराई भाग है, ठीक है। अब इसमें देखिए तो इसका जो विस्तार है भाबर क्षेत्र का सहारनपुर से लेकर कुशीनगर तक है, ठीक है। इसमें देखिए तो आपको कैसी मिट्टी है, कंकरीली पथरीली मिट्टी इसमें आती है भाबर क्षेत्र के अंतर्गत। तराई क्षेत्र कैसा है, ये अवसाद मिट्टी से यहाँ पर बना हुआ है।
दूसरा जो पार्ट है ये मध्य में गंगा का दोआब है और इसका विस्तार यमुना से गंडक के बीच है। इसमें भी दो पार्ट आते हैं, एक बागर और एक खादर आता है। बांगर को देखें तो हम पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम कहते हैं, पुरानी जलोढ़ या काप मिट्टी को हम बागर भूमि कहते हैं या क्षेत्र कहते हैं। और खादर जो होती है नई जलोढ़ मिट्टी जो कि यहाँ पे नदियों के द्वारा लगातार बहा के लेकर आई जाती है, हम उनको यहाँ पर जलोढ़ मिट्टी या काप मिट्टी कहते हैं और जो नई होती है उसे हम यहाँ पे खादर कहते हैं। तीसरा जो पार्ट है वो दक्षिण पठारी एवं पहाड़ी भाग है और इसको अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको बघेलखंड और बुंदेलखंड का पार्ट इसमें आपको ऐड किया जाता है। बघेलखंड में मिर्जापुर को रखा जाता है, जबकि बुंदेलखंड में बांदा, चित्रकूट, महोबा, झांसी और ललितपुर को हम रखते हैं। इसी तरीके से यदि हम दक्षिणी पठारी भाग की प्राकृतिक सीमाओं की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार में यहाँ पे लगा देता हूँ, कई बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। ठीक है, क्या क्या है तो देखिए इसमें पूर्वी सीमा जो है वो केन नदी से बनती है आपकी, पश्चिमी सीमा जो है बेतवा पाहुज नदी से बन रही है, उत्तरी सीमा जो है गंगा और यमुना नदियों के द्वारा निर्धारण है, जबकि दक्षिणी सीमा आपको दक्षिण विंध्य पर्वत श्रेणियों के माध्यम से उत्तर प्रदेश की निर्धारित की गई है। तो यहाँ पर देखें तो उत्तर प्रदेश की अपनी प्राकृतिक सीमाएं हैं केन, बेतवा, गंगा, यमुना नदियां और विंध्य पर्वत श्रेणियों के माध्यम से। इसके बाद उत्तर प्रदेश के यहाँ पे देखा जाए तो कृषि जलवायु जो क्षेत्र है वो नौ हैं। ठीक है, कौन कौन से हैं? पहला देखिए कृषि जलवायु क्षेत्र है आपका तराई का भाबर क्षेत्र है। ये सहारनपुर, बिजनौर, रामपुर, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच जनपदों से के क्षेत्र से यहाँ पर आपको पूरा जो ये एरिया है इसे हम कहते हैं तराई क्षेत्र। यूपी का जब आप मैप देखेंगे तो यहाँ पर जो आप मैप देखेंगे तो यहाँ पे ये वाले जो पार्ट हैं आपको उत्तरी क्षेत्र में आपको दिखाई देंगे और ये तराई क्षेत्र आता है। उसके बाद हम पश्चिमी मैदानी भाग में मेरठ मंडल को रखते हैं। मेरठ मंडल के अंतर्गत जो जिले आते हैं उन सारे को। मध्य और पश्चिमी क्षेत्र के अंतर्गत हम बरेली और मुरादा मंडल के जिले को को रखते हैं। दक्षिणी पश्चिमी समशुष्क क्षेत्र में हम आगरा मंडल को रखते हैं। इसी तरह मध्य मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत हम लखनऊ, कानपुर, फतेहपुर यहाँ पर रखते हैं। बुंदेलखंड क्षेत्र में बुंदेलखंड के सभी जनपद, उत्तर पूर्वी मैदान में गोरखपुर और गोंडा मंडल, पूर्वी क्षेत्र में वाराणसी, आजमगढ़, प्रतापगढ़ मंडल को और विंध्य क्षेत्र में सोनभद्र, मिर्जापुर और प्रयागराज जिले के यहाँ पे दक्षिणी भागों को रखा जाता है। इसके बाद यूपी के जो कृषि निर्यात जोन हैं तो देखा जाए तो यहाँ पे आम और आलू के मिला के कुल तीन जोन हैं। पहला देखिए यहाँ पे देखिए एक इसको मैं स्टार लगा दूं, ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है और पूछे जाने की संभावना लगातार इनकी बनी रहती है। पहला देखिए यहाँ पे आगरा है, ठीक है, ये आलू जोन है। ये जोन आपको फर्रुखाबाद, कन्नौज, आगरा, मेरठ और हाथरस जिले में है। वहीं अगर हम लखनऊ की बात करें तो ये आम का आप कह सकते हैं आम आम जोन है और इस जोन के अंतर्गत लखनऊ, बाराबंकी, सीतापुर, उन्नाव, हरदोई जिले इसमें हैं। सहारनपुर भी देखें तो ये भी आम जोन है और इसमें मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, बिजनौर, बुलंदशहर और बागपत शामिल है। इनको ध्यान रखना है। कृषि निर्यात जोन कितने हैं यूपी में? तीन हैं, आगरा, लखनऊ, सहारनपुर। इसमें देखा जाए तो आगरा आलू का है, जबकि लखनऊ और आम सहारनपुर जो हैं वो आम के हैं।
इसके बाद उत्तर प्रदेश की नदियां, जो कि काफ़ी सारा प्रश्न यहाँ पर आपको बनती हैं, तो देखा जाए तो हम इन्हें हिमालयी नदियाँ, मैदानी नदियाँ और पठारी नदियाँ तीन भागों में डिवाइड करके समझ सकते हैं। अगर इनको एक एक करके हम समझने का प्रयास करें, ठीक है, तो हिमालयी नदियों में देखें तो आती हैं कौन कौन सी? गंगा नदी जो शालिग्राम नारायणी भी इसमें शामिल हैं, यमुना नदी कालिंदी सूर्यपुत्री हैं, गंडक में देखें शालिग्राम नारायणी हैं, घाघा घाघरा या करनाली, शारदा काली या महाकाली और बूढ़ी राप्ती, सरयू, रोहिणी, रामगंगा, हिंडन, यहाँ पर देखे जाए तो आपकी और इसके अलावा अरिज कोशी, बाणगंगा, ये सब की सब कौन सी हैं नदियाँ हैं आपकी? हिमालयी नदियाँ हैं। मैदानी नदियों की बात करें तो इसमें कर्मनाशा, ईशन, आमी, पांडो, सई, वरुणा और गोमती को हम इसमें शामिल करते हैं। जबकि आपकी पठारी नदियों की बात करें तो इसमें सोन, बेतवा, केन, टोंस, चंबल, सिंध, कन्हार, बेलन, रिहंद, चंद्रप्रभा और आपका बिरमा और सजनम आपकी इत्यादि नदियां हम इसके अंतर्गत आती हैं। तो ध्यान रखना है, कई बार आपको नदियों को लेकर प्रश्न पूछे जाते हैं और नदियों को लेकर कई तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। इनकी अवस्थिति विस्तार से लेकर के इसमें कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, ये सारा चीज़ें भी यहाँ पर आपको पूछी जाती हैं। इसके लिए हम यहाँ पर इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख सहायक नदियाँ कौन सी हैं और उनकी सूची क्या है, ठीक है। तो उनके बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। सबसे पहले देखिए जो गंगा नदी है, ठीक है, उत्तर प्रदेश की में गंगा की लंबाई करीब 1000 किलोमीटर है और गंगा तट से लगा लंबा जो पुल है वो सबसे लंबा जिला जो है वो बदायूं का है। दूसरा चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है कि केदारनाथ चोटी के उत्तर में ये गोमुख स्थान से यहाँ पे निकलती है। साथ ही यहाँ पे देखें तो ब्रह्मपुत्र के साथ मिलकर ये बंगाल की खाड़ी में ये विलीन हो जाती है। इसके अलावा अलकनंदा, भागीरथी, रामगंगा, यमुना, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, ये सारी इसकी सहायक नदियों के तौर पे यहाँ पे आती हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो इसमें हरिद्वार, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, भागलपुर, पटना और कोलकाता, इसके किनारे बसे कुछ प्रमुख यहाँ पे आपके नगर हैं। जबकि यहाँ पे जो बांधों की अगर हम बात करें तो इसमें टिहरी बांध या भागीरथी और फर्रुखा बांध दो यहाँ पर आपको प्रमुख आपको बांध इस पे बने हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको बांध कौन कौन से हैं, इस पे नगर कौन कौन से हैं, सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं, उत्पत्ति और यहाँ पे विलीनता की स्थिति, प्रमुख तथ्य इत्यादि जानकारी हमने यहाँ पर देख ली। ऐसी ही यहाँ पर यमुना नदी है, रामगंगा नदी है और साथ ही साथ यहाँ पे गोमती नदी है। इनको तीनों को देख लेते हैं एक एक करके। यमुना नदी को देखें तो ये आपको निकलती है बंदरपूंछ पश्चिमी ढाल पर स्थित हिमानी यमुनोत्री से। प्रयागराज में गंगा नदी में इसका संगम हो जाता है। इसकी सहायक नदियों में बात करें तो गिरी, असम, चंबल, बेतवा, केन, टोंस हैं। इसको देखें तो पोंटा साहिब हिमाचल प्रदेश, यमुनानगर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश मथुरा, आगरा, हमीरपुर, प्रयागराज, इसके किनारे बसे कुछ प्रमुख यहाँ पर नगर हैं। वहीं बांध की बात करें तो इसमें लखवर ब्यासी बांध इस पर बना हुआ है।
इसी तरीके से रामगंगा नदी की बात करें तो इसमें नैनीताल के निकट दूधातोली श्रेणी से ये निकलती हैं। कन्नौज के निकट ये गंगा नदी में मिल जाती है। कोह नदी इसकी एक सहायक नदी है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क से होकर ये प्रभावित है, प्रवाहित होती है और कालागढ़ बांध इस पर आपका प्रमुख बांध बनाया गया है। इसी तरीके से गोमती नदी को देखें तो ये पीलीभीत जनपद के फुलहर झील से निकलती है। गाजीपुर के निकट गंगा नदी में ये मिल जाती है। सई कोमकाई, बरना, गच्छई, चूहा ये इनकी प्रमुख सहायक नदियां हैं और लखनऊ, जौनपुर और गाजीपुर इसके किनारे कुछ प्रमुख शहर बसे हुए हैं। घाघरा नदी जिसको हम सरयू के नाम से भी जानते हैं, ये नेपाल के मापचा चांगचो हिमनद से यहाँ पे निकलती है। ये छपरा के पास गंगा नदी में मिल जाती है और इसकी सहायक नदियों में राप्ती, शारदा, छोटी गंडक आती हैं। प्रमुख नगरों की बात करें तो अयोध्या, फैजाबाद, बलिया इसके अंतर्गत आते हैं, जबकि प्रमुख बांध की बात करें तो घाघरा बांध इसके ऊपर बना हुआ है। शारदा नदी की भी बात कर लेते हैं तो देखें तो ये तिब्बत के सीमांत पूर्वोत्तर कुमायूं के निकट के मिलाप हिमनद से निकलता है। बहराम घाट के निकट ये घाघरा नदी में मिल जाती है। इसमें धरिया, लिसार, सरयू, पूर्वी रामगंगा, उल, चौका, दहावर और सहेली जो हैं इसकी प्रमुख आपको देखे जाएं तो सहायक नदियां हैं और शारदा इस पर बनाया गया प्रमुख बांध है। इसी तरीके से गंडक नदी की आप बात कर लीजिए, ये तिब्बत नेपाल के सीमा पर धौलाधर पर्वत श्रेणी से निकलती है। पटना के सोनपुर नदी से यहाँ पर आपको इसमें देखा जाए तो इसका जाकर आगे आ, मिल जाती है। और काली गंडक, त्रिशूल गंगा इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। पटना इसके किनारे बसा हुआ एक प्रमुख शहर है, जबकि त्रिवेणी के पास बैराज बनाया गया, त्रिवेणी बैराज हम कह सकते हैं आपका प्रमुख एक बैराज है, बांध है। नेक्स्ट देखिए कोसी नदी है। प्रवाह सात धाराओं से मुख्य धारा अरुण नाम से माउंट एवरेस्ट के पास गोसाई नाथ गोसाई थान चोटी से निकलती है। ये भागलपुर जनपद में कारगोला दक्षिण पश्चिम गंगा नदी में है। सून कोसी, तामू कोसी, लिछू कोसी, तलखू, दूध कोसी, अरुण, तामूर कोसी इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं, जबकि गांधी सागर, राणा प्रताप गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर बांध यहाँ पर आपको बनाई गई। इस पे कुछ प्रमुख आपके बांध हैं। इसके अलावा अगर हम देखें बेतवा और केन नदियों को भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। बेतवा नदी को अगर हम देखें तो ये आपको रामसेन जनपद से निकलती है, मध्य प्रदेश के कुमरा गांव के निकट विंध्य पर्वतमाला से। लखीमपुर के निकट यहाँ पे यमुना नदी में ये मिल जाती है। धसान बीमा के पास यहाँ पर देखा जाए तो इसका आपको प्रमुख रूप से हम कह सकते हैं कि नदियाँ हैं। सांची, ओरछा और हमीरपुर को देखें तो इसके प्रमुख आपके नगर हैं और माता टीला बांध यहाँ पे, राजगढ़ बांध यहाँ पर आपको बने हुए हैं इस पर। केन नदी को देख लीजिए, ये जन, सतना जनपद मध्य प्रदेश के कैमूर पहाड़ियों से निकलती है, जिला बांदा यमुना में ये मिल जाती है। बांदा यहाँ पर देखिए प्रमुख शहर है इसके किनारे बसा हुआ, और राहेन जलप्रपात इस पर बनाया गया प्रमुख प्रपात है या इस पर प्रमुख एक पात है। इसके अलावा देखें तो टोंस नदी है जो जिसे हम तमसा नदी भी कहते हैं, कैमसू कैमूर की पहाड़ियों से में स्थित तमसा कुंड नामक जलाशय से निकलती है। ये इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में आगे सिरमा जगह पे यहाँ पे गंगा नदी से मिल जाती है। ठीक है, सोन नदी की बात करें तो अमरकंटक की पहाड़ियों के सेपा कुंड से निकलती है और पटना से पहले ये गंगा नदी में मिल जाती है। इसमें महानदी, बांस, गोपत, रिहंद, कांकर, उत्तरी कोयल, कन्हार, घग्गर यहाँ पर इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। बालू के स्वर्ण के कण सोन के नामकरण का कारण है और इस पर मतलब पाए जाने वाले सोने के कण, और डेहरी में सिंचाई और बाण सागर यहाँ पर देखें तो आपके प्रमुख बांध हैं। इसके बाद देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल भी यूपी में बनाया गया है। 12 नवंबर 2018 को वाराणसी में गंगा नदी पर देश का यहाँ पे पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल राष्ट्र को समर्पित किया गया, जो तेरह सौ तिरासी किलोमीटर का है, जो वाराणसी हल्दिया गंगा जलमार्ग का यहाँ पर के नाम से जाना जाता है। इसमें देखा जाए तो इस टर्मिनल से वाराणसी में रामनगर स्थित राहुलपुर में 206 करोड़ रुपए की लागत से मात्र आठ सौ नवासी दिनों में से तैयार किया गया। परिवहन के लिए देखे जाए तो सड़क, रेल, जलमार्ग को इस टर्मिनल के द्वारा जोड़ा गया है। और पेप्सिको कंपनी गंगा नदी के रास्ते जलपोत एमवी रविंद्र वाराणसी से इंफ्रो कंपनी का उर्वरक लेकर वापस कोलकाता गया। यह प्रथम अवसर है जब नदी जलमार्ग को कारोबार के आ, के लिए देश में व्यापक स्तर प्रयोग में सक्षम हो गया है। और राष्ट्रीय जलमार्ग पर एक वाराणसी के अलावा साहिबगंज, झारखंड, हल्दिया, पश्चिम बंगाल में भी दो मल्टी मॉडल टर्मिनल आपके निर्माणाधीन है। साथ ही देखें देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग की बात करें तो ये आपका प्रयागराज से हल्दिया गंगा भागीरथी हुगली नदी पर है, जो 1620 किलोमीटर है। राष्ट्रीय जलमार्ग एक में पाँच हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की लागत से इसका विकास किया जा रहा है और जल विकास परियोजना की भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के द्वारा इसका क्रियान्वयन किया जाएगा। विश्व बैंक भारत सरकार की हिस्सेदारी इस योजना में 50-50 के अनुपात में है। इसके अलावा मिशन गंगे अभियान लॉन्च किया गया था, जिसके माध्यम से 30 अक्टूबर 2018 को पटना में संपन्न हुआ। 27 दिन यह हरिद्वार से पटना की 4500 किलोमीटर की दूरी राफ्टिंग के द्वारा तय पूरी की गई और इसमें गंगा नदी की साफ सफाई को लेकर जागरूकता फैलाने का प्रयास किया गया। इस अभियान में 20 महिला और 20 पुरुषों ने भाग लिया। चलिए नदी ज्ञान के बारे में कुछ और बात करते हैं। नदियां और राज्य में ये प्रवेश कहाँ से करती हैं? जैसे गंगा नदी है बिजनौर जिले से, यमुना नदी है सहारनपुर के फैज़ाबाद से, गंडक है महाराजगंज से, रामगंगा है कालागढ़ बिजनौर से।
शारदा नदी है पीलीभीत जिले से, सिंध नदी है औरैया जिले से, चंबल नदी आगरा जिले से प्रवेश करती है यूपी में, बेतवा है ललितपुर जिले से प्रवेश करती है, केन बांदा जिले से प्रवेश करती है यूपी में, सोन को देखें तो सोनभद्र जिले से प्रवेश करेगी और टोंस यानी प्रयागराज जिले से ये प्रवेश करती है। मैदानी भाग में देखें तो गंगा जो है हरिद्वार से प्रवेश करती है, यमुना सहारनपुर फैजाबाद गांव से प्रवेश करती है, रामगंगा की बात करें तो कालागढ़ बिजनौर से प्रवेश करती है और शारदा नदी जो है ब्रह्मदेव के निकट से यहाँ पर यूपी में प्रवेश करती हैं। कुछ नदियों को हम अन्य नामों के नाम से भी जानते हैं, जैसे शारदा नदी को काली, महाकाली और गौरी गंगा के नाम से जानते हैं। घाघरा की बात करें तो पर्वतीय क्षेत्र में इसे करनाली और मैदानी क्षेत्र में इसे घाघरा और अयोध्या में इसे सरयू के नाम से जानते हैं। राप्ती की बात करें तो इसे हम बूढ़ी गंडक भी कहते हैं और गंडक नदी की बात करें तो नेपाल में हम इसे शालिग्राम के नाम से जानते हैं। इसी तरीके से मैदान में इसे नारायणी के नाम से भी जानते हैं। बेतवा नदी की बात करें तो इसे वेत्रवती नदी कहते हैं और टोंस नदी को हम तमसा नदी भी कहते हैं। सोन नदी की बात करें तो स्वर्ण नदी भी है और केन नदी की बात करें तो कर्णवती नदी के नाम से हम इसे जानते हैं। चलिए अब बात करते हैं कुछ सीमा बनाने वाली नदियों की, जैसे कि हरियाणा उत्तर प्रदेश के बीच सीमा का निर्धारण कौन सी नदी करती है? यमुना नदी। इसी तरह लखीमपुर और बहराइच जिले की सीमा का निर्धारण करती है घाघरा नदी। पीलीभीत और नेपाल की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण करती है शारदा नदी। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान की सीमा बनाने वाली नदी है चंबल। चलिए बात करते हैं कुछ प्रमुख जलप्रपातों के बारे में जो यूपी में हैं आपके। इसमें है विंध्यम जलप्रपात मिर्जापुर, राजदारी जलप्रपात चंदौली, देवदारी जलप्रपात मिर्जापुर, टाडा जलप्रपात मिर्जापुर, कुसहेरा जलप्रपात मिर्जापुर। इसके अलावा नदियों के किनारे स्थित कुछ प्रमुख शहरों की बात, प्रमुख नगरों की बात कर लेते हैं, जैसे इसमें गाजीपुर, सिरसा, प्रयागराज, वाराणसी, मिर्जापुर, ये सभी की श्रृंगेरपुर, श्रृंगवेरपुर, ये सभी के सभी किसके किनारे हैं, बसे हुए हैं, गंगा नदी किनारे हैं। ठीक है, इसी तरीके से देखिए और भी सारे हैं, काला काकर, बक्सर, कानपुर, फतेहपुर, बिठूर, कन्नौज, फर्रुखाबाद, डलमऊ, ये सारे चौदह के चौदह यहाँ पे शहर जो हैं, अनूप अनूप शहर, गढ़मुक्तेश्वर, तो सोलह शहर आपको देखे जाएँ तो आप किसके किनारे सिर्फ बसे हुए हैं, गंगा नदी किनारे हैं। यमुना नदी में देखें तो वृंदावन है आपका बसा हुआ है, जौनपुर को देखिए गोमती नदी किनारे है, सुल्तानपुर, लखनऊ, मिश्रिख, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, ये आपको सारे के सारे जिले किसके किनारे बसे हुए हैं, आपके गोमती नदी किनारे हैं। इसी तरीके से सरयू नदी किनारे देखें तो दो आपके ज़िले हैं या नगर हैं, बरहज और अयोध्या आते हैं। बस्ती की बात करें, गोरखपुर की बात करें, ये दोनों आपको राप्ती नदी किनारे बसे हुए हैं। मुरादाबाद और हरदोई को देखिए तो ये रामगंगा नदी किनारे बसे हुए हैं। मेरठ और गाजियाबाद की बात करें, नोएडा, ग्रेटर नोएडा की बात करें तो ये सब के सब यहाँ पे हिंडन नदी किनारे बसे हुए हैं।
इसके अलावा देखिए यहाँ आप चकेरी, चुनार, ये भी आपको गंगा नदी किनारे बसे हुए हैं। कालपी, कौशाम्बी, हमीरपुर, इटावा, आगरा, मथुरा, ये सब के सब आपको यमुना नदी किनारे बसे हुए हैं। इसके अलावा बटेश्वर भी यहाँ पे यमुना नदी किनारे है। प्रतापगढ़ को देखिए, रायबरेली को देखिए तो ये दोनों सई नदी किनारे हैं। चित्रकूट मंदाकिनी नदी, बांदा केन नदी, बेतवा हमीरपुर हमीरपुर और ललितपुर हैं, बेतवा नदी किनारे हैं बसे हुए हैं। जबकि सोनभद्र सोन नदी किनारे, श्रावस्ती राप्ती नदी किनारे और बागपत यमुना नदी किनारे यहाँ पे बसे हुए हैं। तो यहाँ पर इनको ध्यान रखने का, इनको सही युग्म मिलित, सही युग्म सुमेलित करने को लेकर या कौन सा युग्म सही सुमेलित है, ऐसे यहाँ पे प्रश्नों को आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिसमें नदियाँ और शहरों के युग्म को सुमेलित करने को लेकर आपसे पूछा जा सकता है प्रश्न। तो इनको यहाँ पर आपको ज़रूर रिवीजन अच्छे से कर लेना है। नदियों के साथ साथ थोड़ा सा झीलों के बारे में भी हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। देखिए कीठम जो है सुर सरोवर आगरा में है, गौर झील रामपुर में है, बड़ा तार घोकुल शाहजहाँपुर में है, बरुआ सागर आपकी झांसी में पड़ता है, कुंदरा समुद्र झील उन्नाव में है, मदन सागर को हम मिर्जापुर में है, टांडादारी या दरारगत बलिया में है। इसके अलावा घाघरा नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में यहाँ पर विकसित करने के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने सागरमाला कार्यक्रम के अंतर्गत बस्ती उत्तर प्रदेश में यहाँ पर एक राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में इसे घोषित किया। बस्ती यहाँ पर राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में घाघरा को विकसित करने को लेकर देखा जाए तो 9 अक्टूबर 2018 को आधारशिला भी रखी गई। सरकार द्वारा इसे 2016 में देश में अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग को बढ़ावा देने हेतु गंगा नदी एवं घाघरा नदी के संगम पर बांजी घाट फैजाबाद अयोध्या तक तीन सौ चौवन किलोमीटर के हिस्से को राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में यहाँ पर विकसित करने के इसको नाम दिया गया है। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 40 के रूप में विकसित करने की घोषणा की है। इस जलमार्ग में देखें तो अयोध्या, हमीरपुर, दोहरी घाट, तुर्तीपार, मांझी घाट, यहाँ पे पांच प्रमुख टर्मिनल आपको बनाए जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम देखें तो हम झीलों के बारे में बात कर रहे थे। देखिए सुरहा ताल लखनऊ में है, करेला रायबरेली, भरतपुर झील मथुरा में है, राधाकुंड झील कानपुर में है, बल्हापारा कानपुर में है, राजा का बांध भी सुल्तानपुर में है। और औंधी ताल की बात करें तो वाराणसी में, रामगढ़ ताल की बात करें तो ये गोरखपुर में, और बखीरा झील की बात करें तो ये संत कबीर नगर में आपको पड़ते हैं। इसके अलावा नौ झील मथुरा, फुलहर झील पीलीभीत, मुराय ताल फतेहपुर, मोती झील कानपुर नगर, सेखा झील अलीगढ़, चित्तौड़ झील बहराइच और दरवन झील यहाँ पे फैज़ाबाद में पड़ते हैं। देखा जाए देखिए यहाँ पे जो प्रश्नों की बात करें, जो फैक्चुअल डेटास हैं यहाँ पे काफ़ी सारे हैं, तो इनको याद करने को लेकर आप मैपिंग का भी एक अच्छा यूज़ कर सकते हैं। मैं कहूँगा कि मैप के थ्रू इन्हें ज़रूर देखें, उनकी प्रैक्टिस करें, क्योंकि यहाँ पे अगर आपकी ज्योग्राफी मैपिंग के थ्रू अच्छी है तो आप काफ़ी सारे प्रश्नों को सही करके आ सकते हैं।
चलिए बात करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ प्रमुख विद्युत परियोजनाओं के बारे में। पहली देखिए है शारदा जल विद्युत परियोजना। अवस्थिति इसकी है शारदा नहर पर बनाई गई है, बनवासा पीलीभीत में यह स्थित है। रिहंद जल विद्युत परियोजना की बात करें तो ये भी शारदा नदी बनाई गई, बनवासा पीलीभीत में ये भी स्थित है। ओबरा जल विद्युत परियोजना रिहंद नदी पर ओबरा यानी कि सोनभद्र में बना हुआ है। माता टीला बांध देखा इस परियोजना को बेतवा नदी बनाया गया माता टीला में, जो कि झांसी में पड़ता है। इसके अलावा पारीक्षा जल विद्युत केंद्र की बात करें तो ये बेतवा नदी पे पारीक्षा यानी कि झांसी में है। गोविंद सा, बल्लभ सागर परियोजना पिपरी सोनभद्र में है। खाखा जल विद्युत परियोजना पिपरी सोनभद्र में यह भी पड़ता है। राजघाट बांध परियोजना जो उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, ये बेतवा नदी गंडक में से बनाया गया है, सॉरी बेतवा नदी पे है। गंडक परियोजना की बात करें तो ये बिहार और उत्तर प्रदेश की यहाँ पे संयुक्त परियोजना है, ये बूढ़ी गंडक पे बनाया गया है। पूरी यमुना नगर की बात करें तो इसे बेलका बबेल भी कहते हैं, सहारनपुर जल विद्युत परियोजना के नाम से भी इसे हम जानते हैं, सहारनपुर में स्थित है। और गंगा विद्युत क्रम गंगा नदी पे है, सिंगरौली सुपर ताप विद्युत केंद्र ओबरा सोनभद्र में है और ओबरा ताप विद्युत संयंत्र केंद्र ओबरा सोनभद्र में ये भी स्थित है। इसके अलावा अनपरा सुपर ताप विद्युत परियोजना ओबरा सोनभद्र, ऊंचा ताप विद्युत केंद्र ऊंचाहार रायबरेली में स्थित है। दादरी ताप विद्युत संयंत्र कहाँ है? ये भी दादरी गौतम बुद्ध नगर में है। हरदुआगंज ताप विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो हरदुआगंज अलीगढ़ में है। देखिए काफ़ी सारे जो नाम हैं वो जिले या पर्टिकुलर उस क्षेत्र के नामों से जुड़े हुए हैं, इसलिए इन्हें याद रखना आसान है, या नदियों के किस नदी बने उसे नदियों के नाम दिए होते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप ट्रिकी बेस हैं आप इन्हें आसानी से याद कर सकते हैं। इसके बाद टाडा पात विद्युत केंद्र टाडा अंबेडकर नगर में, पारीक्षा ताप विद्युत केंद्र पारीक्षा झांसी में, पनकी ताप विद्युत केंद्र पनकी कानपुर में आपको स्थित हैं। इसके अलावा मेजा ताप विद्युत केंद्र यहाँ पे देखिए तो मेजा में है, फतेहपुर ताप विद्युत केंद्र फतेहपुर में, बारह ताप विद्युत केंद्र बारह प्रयागराज में, करछना ताप विद्युत केंद्र करछना प्रयागराज में, रोजा ताप विद्युत केंद्र रोजा सहारनपुर में, शाहजहांपुर में और नरौरा परमाणु शक्ति परियोजना नरौरा बुलंदशहर में है। इसके बाद देखिए खनिज को लेकर भी आपसे काफ़ी सारे प्रश्न बन सकते हैं कि यूपी में कौन कौन से खनिज हैं, यूपी के किन किन जिलों इत्यादि में पाए जाते हैं, है ना। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं इस प्रकार के प्रश्नों का भी क्या, इसको भी रिवीजन कर लेते हैं जल्दी से। सबसे पहले देखिए चूना पत्थर की बात करें। चूना पत्थर देखिए कहाँ कहाँ पाया जाता है यूपी में, तो मिर्जापुर सोनभद्र जनपद में। क्षेत्र का नाम है गुर, गुरमा कनाच बासुहारी एवं कजराहट, जो कि सोनभद्र में पड़ते हैं, यहाँ पे ये पाए जाते हैं। कोयला कहाँ उत्पादन होता है, तो सिंगरौली सोनभद्र में उत्पादन होता है। कांच बालू की बात करें तो ये शंकरगढ़ लालापुर से क्षेत्र से प्रयागराज में है, बर बरगढ़ लौहगढ़ दंद्रोल चित्रकूट में, चंदौली का चकिया क्षेत्र, झांसी के मुंडरी बाला बहेड़ क्षेत्र से यहाँ पे कांच बालू का उत्पादन होता है। बॉक्साइट की बात करें तो ये आपका बांदा, चंदौली और सोनभद्र में इसका उत्पादन होता है।
डोलोमाइट की बात करें तो मिर्जापुर, सोनभद्र, बांदा तीन जिलों में इसका उत्पादन होता है, जबकि जिप्सम का दो जिलों हमीरपुर और झांसी में इसका उत्पादन होता है। सोना भी यहाँ पर देखें तो आपको शारदा और रामगंगा नदियों से उत्पादित है, जबकि यूरेनियम को देखें तो आपको ललितपुर जिले में यहाँ पर पाया जाता है। पायराइट का यहाँ पे जो खनन है आपका मिर्ज़ापुर में, चाइना क्ले आपको देखा जाए तो ये सोनभद्र में, हीरा को देखें तो बांदापुर मिर्ज़ापुर दो जिलों में है। संगमरमर का उत्पादन देखें तो मिर्ज़ापुर सोनभद्र से होता है। फायर क्ले देखें तो मिर्ज़ापुर से उत्पादित होता है। रॉक की बात करें तो ये बांदा ललितपुर से इसका उत्पादन होता है रॉक फॉस्फेट का, जबकि तांबा ललितपुर के सोनराई क्षेत्र से इसका उत्पादन होता है। इसके अलावा एस्बेस्टस देखिए मिर्ज़ापुर में, कंक्रीट समस्त मैदानी क्षेत्र में, इमारती पत्थर मिर्ज़ापुर से, पोटास लवण कानपुर, गाजीपुर, प्रयागराज, चंदौली, वाराणसी, झांसी और बांदा से इसका उत्पादन होता है। सिलखड़ी से देखें तो यहाँ पर आपको झांसी और हमीरपुर में इसका उत्पादन होता है। डायस्पोर महोबा, झांसी और ललितपुर से उत्पादित होता है। पायरोफिलाइट झांसी, ललितपुर, हमीरपुर से उत्पादित होता है, जबकि एंडो सल्फाइट यहाँ पे देखा जाए तो मिर्ज़ापुर से इसका उत्पादन होगा। वहीं सेफाइट आपका हमीरपुर से उत्पादित होता है। इसके अलावा देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांधों की अगर बात करें, कौन कौन से यहाँ पे प्रमुख बांध आपको हैं, तो बांध और उनके जिलों के यहाँ पे नाम और उनके किस नदी पर यहाँ पे बने हुए हैं। जैसे कि रामगंगा है, रामगंगा नदी पे है, ये बिजनौर में स्थित है धामपुर के पास। गोविंद बल्लभ सागर पंथ है रिहंद में पिपरी के पास सोनभद्र में। काठी नदी रामगंगा नदी पे है बिजनौर में। माता टीला यानी रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है वो बेतवा नदी पे बना है झांसी में। मुशाकहंद बांध कर्मनाशा नदी पे बना है चंदौली में। जिरगो जलाशय बांध बना है जिरगो नदी पर मिर्ज़ापुर में। मेजा जलाशय बांध बेलन नदी मिर्ज़ापुर में स्थित है ये। पथरई बांध पथरई नदी पे झांसी में स्थित है। इसी तरह के जामनी को देखें तो जामनी ललितपुर में है। कालागढ़ रामगंगा नदी पे बना हुआ कालागढ़ में स्थित है। रोहिणी रोहिणी नदी पे बना हुआ ललितपुर में स्थित है। शहजाद शहजाद नदी पे ललितपुर में स्थित है। गोविंद सागर शारदा यहाँ पे ललितपुर में है। सहजाम सजनाम यहाँ पे आपको ललितपुर में है। सुकमा डुकमा बेतवा नदी पे झांसी में है। चंद्रप्रभा नदी बांध चंद्रप्रभा पर चंदौली में स्थित है। राजघाट बेतवा नदी पे ललितपुर में स्थित है। नौदहा देखिए आपका बिरहा नदी पर हमीरपुर में है। अर्जुन बांध अर्जुन नदी पे महोबा में है। सरयू बांध सरयू नदी बहराइच में है और कन्हार कन्हार नदी पे सोनभद्र में स्थित है। इसके अलावा प्रमुख कुंड और स्मारकों को लास्ट यहाँ पे इस टॉपिक को यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं, कौन कौन से आपके यूपी के प्रमुख कुंड हैं और कहाँ स्थित हैं। तो देखिए इसमें आपको आते हैं सीतापुर कुंड, मिश्रित सीतापुर अयोध्या, राधाकुंड गोवर्धन मथुरा, श्यामकुंड गोवर्धन मथुरा, मानसीकुंड गोवर्धन मथुरा, ब्रह्मकुंड गोवर्धन मथुरा, कोकिलाकुंड गोवर्धन मथुरा। तो यहाँ पे देखिए सीतापुर, राधाकुंड, श्यामकुंड, मानसी गंगा, ब्रह्मकुंड और कोकिलाकुंड, ये सारे के सारे कहाँ स्थित हैं आपके? सॉरी, सीताकुंड को छोड़ करके बाकी सारे स्थित हैं आपके गोवर्धन मथुरा में। इसी तरह जानकी कुंड को देखिए चित्रकूट में है, जबकि पुष्कर कुंड, दुर्गा कुंड और लोला लोलार्क कुंड आपको तीनों ही वाराणसी में स्थित हैं। भरत कुंड की बात करें तो अयोध्या में, मिलान करना आसान रहेगा। भेद कुंड की बात करें तो ये फर्रुखाबाद में है। इसी तरीके से यूपी के कुछ यहाँ के प्रमुख कूप और स्थलों की हम बात कर लेते हैं अंतिम आपके टॉपिक के रूप में, ठीक है। कौन कौन से कूप हैं, कहाँ कहाँ स्थित हैं? तो सरस्वती कूप प्रयागराज नगर, भरत कूप चित्रकूट, समुद्र कूप झूसी, मथुरांचल पर्वत चित्रकूट, सबरी प्रपात चित्रकूट, मंदाकिनी पयस्विनी नदी चित्रकूट, हनुमान धारा चित्रकूट, स्फटिक शिला चित्रकूट, कामदगिरी चित्रकूट, गुप्त गोदावरी चित्रकूट और सीता रसोई चित्रकूट। अर्थात यहाँ पे देखें कूप के अलावा कुछ प्रमुख आपके स्थल, क्षेत्र, धार्मिक इत्यादि स्थलों को भी यहाँ पर देखें तो काफ़ी सारे यहाँ पे सारी चीज़ें चित्रकूट में स्थित हैं। तो यूपी से रिलेटेड प्रमुख भौगोलिक स्थितियाँ, जानकारी, नदियाँ, पर्वत, बांध, खनिज, कृषि जलवायु क्षेत्र और मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट और अन्य प्रोस्पेक्टिव को हमने यहाँ पर देखा, समझा और पढ़ा। तो आज के लिए इस टॉपिक में इतना ही। उत्तर प्रदेश के ज्योग्राफिकल के स्टैटिक बेसिस क्वेश्चन को मोस्टली हमने यहाँ पे कवर कर लिया है और ज़्यादातर क्वेश्चन यहाँ पर या मोस्टली कह सकते हैं आपको यूपी के सारे क्वेश्चन आपको ज्योग्राफिकल रिलेटेड इन्हीं से पूछे जाते हैं। तो आप इनको वीडियो को एक से दो बार रिवीजन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और टॉपिक को लेकर यहाँ पर उत्तर प्रदेश के स्टैटिक बेसिस को कवर करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much and good luck.